सब्सक्राइब अवर चैनल फॉर डेली टेक्नलोजी एंड स्मार्टफोन वीडियोज नमस्कार दोश्तों मैं हूँ प्रचीत और आप सबका स्वागत दें यूटूब के एक फ्रेश एपिसोड में और आज मैं आपके सार डिसकेशन करूंगा अश्याइब आप देख सकते हो और काफी लोगों मुझे कमेंट सेक्षन में पूछा था क्या मैंने यह प्रोड़क को पर्चिस किया था क्योंकि इस प्रोड़क की प्राइज लगबग 2,00,000 रुपए है तो नहीं मैंने इस प्रोड़क को पर्चिस नहीं किया था मुझे एस आज की वीडियो में आपको साथ दिखाता हूँ कि क्या-क्या नए फीचर इस पर्टिकुलर लैप्टॉप में जो मुझे पसंद है इस्पेशली और बात करते है थोड़े बहुत डीटेल रिवीव की अगर हमेशे की तरह आगर आपको वीडियो हचले लगते तो लाइक को सबस्क्राइब जरू करना और आपको कोई भी सवाल डाउट रहेगा और भी कमेंट्स में जरू डाल देना तो विदाउट इन फोटो डिलेग्स लेट्स सबसे तो पहले स्टार्ट करते इसके हार्डवेर कंफिग्रेशन के बारे में और यह काफी प्रीमियम केटेगरी का यह लैप्टॉप है और जैसे कि आप देख सकते हो मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ कि यह जो है और आप देख सकते हो आइन प्रोसेसर इसमें 16GB की रैम है 64GB और विंडोस 10 इसमें इंस्टॉल किया हुआ है और 1TB का स्टोरेज इसमें हमको मिल जाता है और इसके से लॉंच किया है हला कि 2018 में लॉंच किया था करीबन और इंडिया में अभी यह लॉंच हुआ है यह पर्टिकुलर प्रोड़क्ट तो हाडवेर के मामले में तो काफी अच्छा प्रोड़क्ट कोई भी पीशू नहीं है और सबसे बहले बात करते हैं डिस्प्ले की जो मु यूट्यूब वीडियो में ने प्ले किया हुआ था तो आप कॉलिटी भी देख सकते हो डिस्प्ले की मैं उसको फुल ब्राइटनेस लेवल पर लेके जाता हूं और काफी विविड एंगल्स और काफी अच्छी क्लारिटी हमको इसमें मिल जाती है और डेफिनिटल मैं बक तो काफी पसंद आया और इस प्राइस पॉइंट में तो इतना डिस्क में तो मिलना ही था 4K ओल डिस्प्ले तुझे का काफी एक अच्छी चीज़ है इसके रहाव इसमें डियूल डिस्प्ले आता है और जो सेकेंड डिस्प्ले आता है वह ऐस 5.5 इंच का फूल एजडी डिस्प्ले घ्राइस डिस्प्ले डिस्प्ले जिसका आप ऐस्सट्र को अपको उप्सिंस भी उन्हों ने दिय दिया कि कैसे व्यूजर करना पर इस में अइस-ध। तो ये काम करता है आप इस सकते और डबल क्लिक करता है तो यह ऑपन हो जाएगा इसको क्लोज करता हूँ यहां से इसमें आपको स्टोरेज भी दिखा देता हूँ तो यह अज़र टच्पेड करके भी काम करता है आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं तो यह एक कमाल की चीज इस पर्टिकुलर लैप्टॉप में दी गई है कि आप डिरेकली टच से भी इसको एक तो यह है वो स्क्रीन पैड मोड सबसे फर्स्ट और सेलेक्ट करने के बाद आता है जो डूल डिस्प्ले वाला टच्पैड में स्क्रीन स्टार्ट हो जाती है और इसको हम स्वाइप डाउन करेंगे तो अलग अप्शन इसमें मिल जाते हैं जैसे कि हम होम में जाएंगे तो अंज्जा कर सकते हैं तो यह चीज अच्छी है यह स्कृन पैड मोड में आपको यह पर्टिक लचीजे मिल जाएंगी तो हम में स्क्रीन में काम भी कर सकते हो और इस पर्टिकॉलर सेकंड रए प्लिकेशन चोटा चेशन यूज करके उसको भी इस्तमाल कर सकते हो अब जो section उन्होंने दिया है वो extension display मतलब main display को आप इस particular display में भी ले सकते हो वो भी आमें आपको दिखा देता हूँ तो इस तरह से कुछ आपको dual display का mode मिलेगा जैसे कि आप देख सकते हो दो display काम कर रहे यह जो main display आगे है और यह secondary display भी काम कर रहे screenpad mode अलग था और यह extended display का mode है वो अलग है और इसमें आप यहां से भी operate कर सकते हो और वहां से भी operate कर सकते हो और मनौ आपने यहां से कुछ open कर दिया है let's say Google Chrome को अपने open किया यहां से इसको open करता हो और आपको इसको ड्राग और ड्रॉप भी कर सकते हो secondary screen पर काम भी कर सकते हो तो यह dual display कुछ इस तरह से काम करता है हलाकि इसका कितना use normal people को उसको मुझे आइडिया नहीं है लेकिन यह काफी useful चीज़ है उनके लिए जो multitasking करना प्रिफर करते हैं मतलब एक साथ जिन को दो-दो monitor के ज़रुवत पर दिये उनके लिए काफी अच्छी चीज़ है कि आप यहां से डिरेक्ली अप screen पर सके थूख multiple applications भी access कर सकते हो यह फिर dual display लेकि आप यहां के application से यहां भी लेकि काम कर सकते हो तो यह एक चीज़ मुझे काफी अच्छी लगी इस पर्टिकुलर लैप्टॉप में अभी इसके sound quality के बारे में बात करते हैं उसको दो bottom firing speakers इसमें दिए और मैं आपको दिखा देता हूँ उसकी sound quality कैसे आती है साउंड है किसमत एक टेरी बाजी तो डेफिनेटल इसका sound quality काफी अच्छा है काफी इंप्रेसिव है और मतलब काफी अगर आप इस पर मुवी देखोंगे मल्टी मीडिया देखोंगे song सुनोंगे तो काफी एक अच्छा express आपको इसमें मिल जाएगा हाला कि प्राइस भी सी यह और अभी सिधा आते हैं प्राइस के उपर प्राइस दो लाग के उपर और हमको पता है दो लाग काफी ज्यादा प्राइस हो जाती एक नॉर्मल मिडल क्लस परसन के लिए लेकिन यह लैप्टॉप उतने फीचर्स भी प्रोवाइड करता है काफी प्रीमियम सेग्में में आता है सभी हाडवेर पावर पैक पर्फॉर्मंस है आपको ड्यूल डिस्प्ले मिलता है और अच्छी चीज़े भी है इसमें यह प् पर्चिस करना पसंद करूंगा अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक को सब्सक्राइब भी जरूर करना और आपका कोई भी सवाल है डाउट रहे का वो कमेंट्शन में जरूर डाल देना तो मिलते हैं अगले वीडियो में तेल देन थांक्यों वेरी मच and see you soon